अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक नाम है किडनी स्टोन, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। अगर स्टोनी मटेरियल किडनी के अंदर बन जाए तो आप इसको किडनी स्टोन कहते हैं। जब किडनी स्टोन बन जाता है तो सबसे पहले यूरिन की ऑब्स्ट्रक्शन, यूरिन मुकम्मल तौर पे नॉर्मल मेथड से नहीं आता, यूरिन का कलर रेडिश हो जाता है और यूरिन का वॉल्यूम भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है अगर किडनी में स्टोन बन जाए। इसकी डिफरेंट टाइप्स है on the basis of chemical nature. Chemical nature के लिहाज से स्टोन की डिफरेंट टाइप्स है, जैसे कैल्शियम ऑक्सलेट एक स्टोन होता है जो कि 70% हमारे जितने भी ह्यूमन बीइंग है उसमें कैल्शियम ऑक्सलेट का स्टोन बनता है और आप इसको नाम देते हैं हाइपर ऑक्सलेरिया की वजह से बनता है जब ऑक्सलेट का लेवल ब्लड में ज़्यादा हो जाता है। एक है कैल्शियम फॉस्फेट का स्टोन है जो कि 15% जो कि पेशेंट है उसमें ये वाला स्टोन होता है जो कि हाइपर कैल्सीमिया की वजह से बनता है जिसमें कैल्शियम लेवल ब्लड में ज़्यादा हो जाए। एक यूरिक एसिड वाला स्टोन है जो कि 10% ह्यूमन बीइंग के अंदर है जो कि हाइपर यूरिसीमिया की वजह से बनता है जब यूरिक एसिड ब्लड के अंदर ज़्यादा हो जाए। अगर स्टोन बन ही जाए तो इसको निकालने का मेथड क्या है, वो है lithotripsy. lithotripsy एक non surgical removal of kidney stone का मेथड है जो कि आजकल पूरी दुनिया में यूज हो रहा है। एक lithotripsy का नाम है ई एस डब्ल्यू एल, एक का नाम P C N L. E S W L कौन सा है? Extra corporeal shock wave lithotripsy है और पी सी एन एल कौन सी है? परक्यूटेनियस नेफ्रोलिथोट्रिप्सी है। हमारी बुक में जो मेंशन है, जो आजकल हम करवाते हैं, वो ये वाली ई एस डब्ल्यू एल, जिसमें एक्स्ट्रा करपोरियल, जिसमें हम बाहर देते हैं, आउटसाइड बॉडी के देते हैं शॉक, और शॉक देकर जो किडनी स्टोन है उसको ब्रेक किया जाता है। ऐसी lithotripsy का नाम है ई एस डब्ल्यू एल। ये किडनी है, ये स्टोन है, ये किडनी के बाई वाली साइड पे मशीन को रखा जाता है जिससे शॉक दी जाती है और ये स्टोन टूट के छोटे छोटे ज़र्रों में कन्वर्ट हो जाता है और बाहर ये यूरिन की मदद से निकल जाता है। मतलब ब्रेक किया जाता है स्टोन को स्मॉल पीसेस के अंदर, एक्स रेज कह लें, अल्ट्रासाउंड वेव्स कह लें, और वही स्मॉल पीसेस को रिमूव कर दिया जाता है थ्रू यूरिन। आप ऐसी lithotripsy को नाम देते हैं ई एस डब्ल्यू एल, जिसमें एक्स्ट्रा करपोरियल शॉक वेव देकर किडनी स्टोन को जिस्म से बाहर निकाला जाता है। अगर मैं बात करता हूँ Renal failure, तो Renal failure कहा जाता है जब डिस्ट्रॉय हो जाता है नेफ्रॉन बाय पैथोलॉजिकली या केमिकल नेचर। तो केमिकल की वजह से या जरासीमों की वजह से नेफ्रॉन का डिस्ट्रॉय होना Renal failure कहलाता है। पर नेफ्रॉन का कौन सा पार्ट, उसका नाम है ग्लोमेरुलर पार्ट है। ये ज़्यादातर होता क्या, जैसे ये डिस्ट्रॉय होता है तो हमारे प्लाज्मा में यूरिया का लेवल ज़्यादा हो जाता है। जैसे यूरिया ज़्यादा होता है हमारे बॉडी के अंदर हाई ब्लड प्रेशर हो जाता है, इवन ब्लड इन्फेक्शन हो जाता है जिसको अनीमिया का नाम दिया जाता है। जब Renal failure हो जाए तो फिर इंसान को डायलिसिस करवाना पड़ता है। डायलिसिस का मतलब, मतलब ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसको यूज़ किया जाता है रिमूव करने के लिए नाइट्रोजीनस वेस्ट को किसके अंदर से? ब्लड के अंदर से, जिसकी मदद से हम क्या करते हैं, क्लीन ऑफ ब्लड करते हैं। तो ऐसे प्रोसेस को देखा जाए आप डायलिसिस का नाम देते हैं। ये आजकल दो तरह से परफॉर्म हो रहा है, एक है डायलाइजर मशीन की मदद से, एक है एब्डोमेन की मदद से। जो डायलाइजर मशीन की मदद से डायलिसिस की जाती है उसको hemodialysis कहते हैं, और जो पेट की मदद से एब्डोमेन की मदद से की जाती है आप इसको peritoneal dialysis का नाम देते हैं। डायलाइजर मशीन या hemodialysis में क्या होता क्या है ये आपके सामने है। इसमें हम क्लीनिंग ऑफ ब्लड करेंगे। hemodialysis में हम यूज करते हैं डायलाइजर मशीन, आप डायलाइजर मशीन को यूज करते हैं। इस मशीन के अंदर दो स्पेसेस हैं, एक स्पेस में ब्लड होता है और एक स्पेस में डायलिसिस फ्लूइड होता है। ये ब्लड आ गया और ये डायलिसिस फ्लूइड आ गया। इन दोनों को सेपरेटेड करने वाली स्पेस को थिन मेम्ब्रेन होती है। और ये थिन मेम्ब्रेन का काम क्या है, जितना भी वेस्ट मटेरियल है ब्लड के अंदर इसको फिल्टर करके ब्लड को सारा वेस्ट मटेरियल इसके अंदर दाखिल कर देना, जिस स्पेस का नाम क्या है, डायलिसिस फ्लूइड जिसके अंदर मौजूद है। तो जितना भी एक्सेस फ्लूइड है, नाइट्रोजनस वेस्ट है, वो रिमूव होगा from blood through thin membrane. तो इसका मतलब यहाँ पे फिल्टर करने वाली मेम्ब्रेन कौन सी बेटा, थिन मेम्ब्रेन है। peritoneal dialysis में क्या होता है, ब्लड फिल्टर होता है किसकी मदद से, पेरिटोनियम मेम्ब्रेन। पेरिटोनियम मेम्ब्रेन कहते हैं पेट की मेम्ब्रेन को। ये अंदर पेट आप कह सकते हैं ये एब्डोमेन है, और अंदर वाली खाली जगह का नाम पेरिटोनियम कैविटी है, और एब्डोमेन की जो वॉल है देयर कॉल्ड पेरिटोनियम है। जो पेरिटोनियम कैविटी है इसको अगर देखा जाए ये लाइंड होती है, ये बनी होती है जिससे उसका नाम थिन एपिथेलियल सेल्स है। थिन एपिथेलियल सेल से मिलकर बनती है पेरिटोनियम कैविटी की लाइन, ये पूरी जो लाइनिंग है, ठीक है। अगर देखा जाए दो स्पेस है एब्डोमेन के अंदर, एक अंदर पेरिटोनियम कैविटी है और बाहर क्या है बेटा, कैपिलरीज है। कैपिलरीज के अंदर क्या होता है, ब्लड होता है, और पेरिटोनियल कैविटी के अंदर हम क्या दाखिल कर देंगे, डायलिसिस फ्लूइड दाखिल कर देंगे। ये देखें स्पेस आ चुका है, ये ब्लड है, ये डायलिसिस फ्लूइड है। डायलिसिस फ्लूइड किसके अंदर है, पेरिटोनियल कैविटी के अंदर, और ये कैपिलरीज के अंदर क्या मौजूद है, ब्लड है। और ये सेपरेट करने वाली क्या है, एक वॉल है जो किससे बनी है, थिन एपिथेलियल सेल से मिलकर बनी है। तो space is separated by peritoneum wall है। अब क्या होगा, जितना भी एक्सेस फ्लूइड होगा और नाइट्रोजनस वेस्ट होगा ये रिमूव होगा ब्लड से थ्रू पेरिटोनियम वॉल, ठीक है। तो यहाँ पेरिटोनियम वॉल कहते हैं आप। तो जितना भी फिल्टर करने वाली यहाँ पे मेम्ब्रेन का नाम आता है वो पेरिटोनियम वेल, पेरिटोनियम वॉल है। और यहाँ पे क्या आता है, hemodialysis के अंदर थिन मेम्ब्रेन थी जिसकी मदद से कौन सा प्रोसेस हो रहा था बेटा, फिल्ट्रेशन का प्रोसेस हो रहा था। अब आखिरी प्रोसेस का नाम है किडनी ट्रांसप्लांट। जब एट द एंड डायलिसिस नहीं हो सकती तो आप, आपको क्या करना पड़ेगा, किडनी को ट्रांसप्लांट करना पड़ेगा। ये हाई डिग्री renal failure है जिसको यूरीमिया का नाम दिया जाता है। अगर आपने यूरीमिया नहीं कहना तो आप क्या दें, end stage of renal failure. तो end stage of renal failure में क्या होता है, किडनी ट्रांसप्लांट होता है। तो अगर आपको शॉर्ट क्वेश्चन आता है यूरेमिया क्या है, तो आपने कहना है end stage of renal failure, जिसमें high degree of renal failure होती है, they are called uraemia है। ये सर्जिकल एक प्रोसेस है जिसमें किडनी ट्रांसप्लांट करने से पहले आप ब्लड ग्रुप देखते हैं वो सेम होना चाहिए, H L A human leukocyte antigen match करनी चाहिए, जिसकी किडनी ट्रांसप्लांट हो रही है, और जो किडनी टिश्यूज़ है वो भी दोनों डोनर और रिसिपिएंट के मैच होना चाहिए। और उस दौरान जो एंटीबायोटिक्स देती हैं ताकि किडनी ट्रांसप्लांट प्रॉपर हो सके, उसका नाम साइक्लोस्पोरिन है, जो प्रिवेंट फ्रॉम रिजेक्शन करता है, जो कि दी जाती है ताकि किडनी ट्रांसप्लांट के दौरान कोई भी जरासीम या कोई भी प्रॉब्लम ना आए। जज़ाकल्लाह खैर।